तो स्वागत है आपका मेरे YouTube channel health and fact में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ फ़िश diet kya hai. बिना एक्सरसाइज हर महीने तीन चार किलो वजन कम होगा। तेज़ी से वजन कम करने के लिए हर को डाइट का सहारा ले, लेता है। वजन कम करने के लिए एक ऐसी ही डाइट का नाम है Fest या मुट्ठी diet kya hai, कैसे कम करती है, आइए जानते हैं। वजन कम करने का सबसे स्ट्रिक्ट सिद्धांत है calorie in versus calorie out, यानी आप कितनी कैलोरी खा रहे हैं और कितनी बर्न कर रहे हैं। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उन्हें इस सिद्धांत को ही फॉलो करना होता है। अगर आप मेंटेनेंस कैलोरी से कम खाएंगे तो वजन कम होता है। वेट लॉस के लिए लोग अलग-अलग तरीके की डाइट फॉलो करते हैं, जैसे paleo diet, keto diet, low carb diets आदि। ऐसी ही एक डाइट का नाम है Fest diet. कैलोरी खाकर वजन कम कर सकते हैं। खास बात यह है कि इस डाइट को फॉलो करने के साथ-साथ एक्सरसाइज करने की भी ज़रूरत नहीं है। Fest diet यानी मुट्ठी डाइट वो डाइट है जिसमें आपको मुट्ठी भर भोजन का सेवन करना होता है। इस डाइट में आपको तीन बार खाना होता है और हर मील में चार मुट्ठी के बराबर भोजन करना होता है और हर मील में चार मुट्ठी के बराबर भोजन करना ही होता है। उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट और फाइबर शामिल होता है। प्रतिदिन तीन मील ब्रेकफास्ट, दोपहर भोजन और रात के खाने में एक चम्मच फैट, घी या तेल ज़रूर होना चाहिए। इस डाइट में कोई भी हर हफ्ते लगभग 400 से 900 ग्राम वजन कम कर सकता है। Fest diet में इन चीज़ों को खाने से बचें। Fest या मोटी डाइट में हमेशा बैलेंस डाइट ली जाती है। माना इस डाइट में सीमित कैलोरी में आप कुछ भी खा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप फास्ट फूड, चॉकलेट और मिठाई खाना शुरू कर दें। इस डाइट में आपको प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और फाइबर युक्त चीज़ें खाना है। आपकी मील को तीन भागों में बांट बांटें, उसके बाद उसका सेवन करें। प्रोटीन के लिए मीट, मछली और अंडा खा सकते हैं। कार्ब कार्ब्स के के रूप में सब्जियां, पास्ता, आलू, अनाज और ब्रेड खा सकते हैं। फैट के रूप में नट्स खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको ड्राई फ्रूट से एलर्जी है तो ऑलिव ऑयल, एवोकाडो, चीज़ और बटर खा सकते हैं। Fest diet में एक्सरसाइज करना ज़रूरी है। Fest diet में एक्सरसाइज करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक्सपर्ट फिज़िकली एक्टिव रहने के लिए सलाह देते हैं। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो वजन धीरे धीरे कम होगा, लेकिन वहीं अगर आप डाइट के साथ वेट ट्रेनिंग या कार्डियो भी कर सकते हैं तो तेज़ी से वेट लॉस हो सकता है और हम तीन महीने में चार किलो वजन कम कर सकते हैं। अगर कोई रोज़ाना तीस मिनट एक्सरसाइज करता है तो तो उसे तेज़ी से रिज़ल्ट मिलता है। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।